हेलो एवरीवन, आज है सेकंड जून और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Vakrangee के बारे में। देखिए, Vakrangee का जो शेयर है ये लगातार टूट रहा है, अट्ठाईस रुपए से भी नीचे अब ये शेयर आ चुका है और एक वक्त का गोल्डन शेयर हुआ करता था ये, काफ़ी अच्छे दिन देखे हैं इस कंपनी ने, लेकिन बाद में कई सारी ऑनियन की परतें खुलती गई और कई सारी चीज़ें ऐसे सामने आई जो एक्चुअली में काफ़ी ख़राब हो रही थी यहाँ पर, और जिसके चलते अगर आप देखो तो Vakrangee की हालत ख़राब से बद से बदतर होती चली गई और टूटकर बिखरता गया। और अभी भी हम कह सकते हैं कि बीच-बीच में डेफिनेटली तेज़ी दिखाने की कोशिश ज़रूर की, लेकिन अभी भी कोई ग्रोथ नहीं आई है। जब भी भागा है टूट के बिखरा है। वीडियो में डिस्कस करेंगे Vakrangee के शेयर में खरीदारी के मौके कहां पर है और क्या चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए। वीडियो को शुरू करो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Vakrangee का शेयर आज भी गिरावट दिखा रहा है, एक महीने में देखें तो अट्ठारह प्रतिशत तक टूट चुका है, पैंतीस रुपए से लगातार टूट रहा है। और अगर आप एक साल का ग्राफ देखें तो छत्तीस परसेंट से भी ज्यादा की गिरावट है। एक चीज कॉमन है यहां पर, आप देखो फिफ्टी टू रुपीज से टूट के बिखरा था ये शेयर, तीस रुपए पर आया था, बाउंस बैक दिखा दिया इसने, ठीक है, वापस टूट के बिखर गया, वापस थोड़ा सा बाउंस बैक दिखाया, वापस टूट के बिखर गया, वापस थोड़ा सा बाउंस बैक दिखाया, वापस टूट के बिखरा। लेकिन अगर आप देखोगे तो ग्राफ जो है वो डिक्लाइन वाला मोड है यहाँ पर। पांच साल की बात करें तो हाँ, जैसे कि मैंने कहा कि गोल्डन पीरियड था भाई साहब, पांच सौ रुपए से भी ऊपर शेयर ट्रेड कर रहा था, टूट के जो बिखरा जो बिखरा जो बिखरा, हालत खराब हो गई थी इस कंपनी की। बाउंस बैक बीच बीच में जरूर छोटे मोटे बाउंस बैक दिखाए थे इसने, हर बार सिक्सटी एट रुपीज तक भी गया था, फिर टूट के वापस चौबीस रुपए तक आ गया, फिर टूट के वापस उप-, फिर तेजी दिखाकर पचास से ऊपर गया, फिर ऐसी हालत हो गई कि अट्ठारह रुपए तक भी आ गया, फिर भाग कर ये भैया पैंसठ, अ, सिक्सटी फाइव रुपीज के आसपास गया, अब वापस टूट के बिखर रहा है। तो यहां पर अगर मैं इसके लो की बात करूं तो जो लो अब तक इसने बनाया है वो इसका बना है अट्ठारह रुपए के आसपास था पिछले पांच सालों में, जो दो हज़ार बीस में कोविड के वक्त बना था। वहां से बाउंस बैक जरूर किया लेकिन टूट के बिखर रहा है। देखो पहली चीज तो ये कि बॉटम कहां पर है, तो एक चीज है कि अट्ठारह रुपए से नीचे नहीं जाने वाला है ये, ठीक है, क्योंकि कोविड वाले खराब हालात नहीं है। लेकिन फिर भी Vakrangee को लेकर कई सारे चैलेंजेस भी है और चैलेंजेस है इनके बिजनेस को लेकर, वो हम यहाँ पर डिस्कस जरूर करेंगे। Vakrangee में अगर हम देखें तो स्मॉल कैप शेयर है, तीन हज़ार करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम देखें तो इकहत्तर लाख के अराउंड यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अच्छी बात है कि कंपनी के रेवेन्यू धीरे धीरे इंप्रूव हो रहे हैं। दो सौ आठ करोड़ का रेवेन्यू इन्होंने मार्च क्वार्टर में कमाया था, जो दिसंबर में भी दो सौ आठ करोड़ ही था, लेकिन पिछले साल सौ करोड़ का था। और जहां तक बात करें प्रॉफिट की तो तीस करोड़ से भी ज्यादा का मुनाफा हुआ है, जो पिछले क्वार्टर में उनतीस करोड़ था और पिछले साल बीस करोड़ के आसपास नजर आया था। मतलब मार्च क्वार्टर की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर।
प्रमोटर वाली होल्डिंग के बारे में भी डिस्कस करें उससे पहले अगर हम Vakrangee के बारे में यहाँ पर एक नज़र करें तो 50% लोग कह रहे हैं कि खरीदारी करो, बेचने की बात कोई नहीं करे क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा ये टूट चुका है, काफ़ी ज़्यादा टूट चुका है, और 50% लोग कह रहे हैं कि होल्ड करो। यहाँ पर इनके रेवेन्यू को लेकर अगर हम देखें तो डेफिनेटली जैसे कि मैंने कहा कि रेवेन्यू में जंप आया है। अगर आप देखो तो कंपनी के रेवेन्यू 6500 करोड़ थे 2018 में, तब शेयर भी पे या 500 रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा था, टूट के 1500 पे आ गया 2019 में, फिर 685 करोड़ और कोविड के वक्त फाइनेंशियल ईयर 2021 में 314 करोड़। लेकिन 2022 में इनका जो रेवेन्यू है वो 780 करोड़ के आसपास का है, मतलब 2020 और 21 के मुकाबले बहुत बढ़िया है ये रेवेन्यू। दूसरी ओर प्रॉफिट की भी अगर हम बात करें तो प्रॉफिट में भी बढ़िया इंप्रूवमेंट है। आप देखो 25 करोड़ का प्रॉफिट था 2019 में, 2020 में 71 करोड़, फिर 62 करोड़, अब 109 करोड़ 22 में। तो बहुत अच्छी बात है, पिछले चार साल के मुकाबले इस बार का प्रॉफिट सबसे ज़्यादा है। तो ये एक अच्छे संकेत भी ज़रूर है। लेकिन कंपनी अगर हम देखें तो देखो जनरली Vakrangee करती क्या है, Vakrangee केंद्र आपको छोटे शहरों में, गांवों में देखने को मिल जाएंगे, जहां पर आपको कई सारी फैसिलिटीज़ मिलती है, ठीक है, और कई सारी सर्विसेज जो है जो अभी भी हम काफ़ी लोग गांव में और दूर दराज में अगर आप देखो तो वो लोग अभी भी इंटरनेट से और कई सारी चीज़ों से उतने फेमिलियर नहीं होते हैं। तो वो जाते हैं Vakrangee केंद्र में और वहीं से अपनी सर्विसेज को लेते हैं और वहीं से चीज़ों को बुक वगैरह करते हैं। तो वो अभी भी देखने को मिल रहा है। लेकिन आने वाले दौर में अगर चीज़ें और बेहतर होगी, इंटरनेट से टेक्नोलॉजी से लोग ज़्यादा जितने फेमिलियर होते जाएंगे, वैसे वैसे Vakrangee केंद्र का क्या होगा ये कहना मुश्किल है। लेकिन डेफिनेटली अपग्रेड ये भी हो जाएंगे, तब तक ये कहना नहीं चाहिए कि ये भी वहीं पर रहेंगे, जी नहीं, अपग्रेड होंगे और, और कई सारी चीज़ें ऐसी होंगी जिसकी सर्विसेज ये शुरू करेंगे। जैसे कि अभी हाल फिलहाल में अगर हम देखें तो पिछले साल जब हमने देखा कि कोविड के वक्त डीमेट अकाउंट ज़्यादा खुलना शुरू हो गए, तो इन्होंने अपस्टॉक के साथ पार्टनरशिप किया, ठीक है, और Vakrangee केंद्र से जाकर आप डीमेट अकाउंट वगैरह भी ओपन कर सकते थे। मेडिसिन्स की अगर हम बात करें तो उनके लिए भी उन्होंने पार्टनरशिप किया था। ट्रैवल्स की बात करें तो उनके लिए भी उन्होंने पार्टनरशिप किया था। तो ये एक अच्छी बात है, इनके पास रीच है, इनके पास नेटवर्क है दूर दराज वाले क्षेत्र में, और वहां से कंपनी जो है वो एजुकेट करने का काम करती है और सर्विसेज प्रोवाइड करने का काम करती है, ये आप मान लो। तो यही चीज़ करती है ये कंपनी। Vakrangee को लेकर अगर हम देखें तो खरीदारी करने का सही मौका है, शेयर, शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है और अब जाकर ये थोड़ा सा सस्ता हुआ है, 27 का पी है और सेक्टर पी 28 का है, तो अब जाकर थोड़ा सा सस्ता कह सकते हो आप, वरना इससे पहले Vakrangee बहुत ही हाई पी के ऊपर ट्रेड कर रहा था, बहुत ही हाई पी के ऊपर था। और खरीदारी करने का सही मौका है, शेयर में कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है, लॉन्ग टर्म में एफडी से भी पैसा बनाकर दिया है। रीजन यह है कि देखो गिरावट हमने अभी देखी है, वरना अगर मैक्स चार्ट में आपको दिखाऊं तो 2011 में, 2009 में ये पेनी स्टॉक था एक रुपए का, आठ दो दो हज़ार नौ में ये एक रुपये से भी कम का था, पैंसठ पैसे का शेयर हुआ करता था। रफ्तार पकड़ी थी इसने, बड़ी रफ्तार पकड़ी थी, लेकिन जितनी बड़ी रफ्तार पकड़ी उतनी ही बड़ी गिरावट भी इसने दिखाई है और अभी भी उससे वो बाहर नहीं आ पाया है। देखो, Vakrangee को मैं लॉन्ग टर्म के लिए कभी भी रिकमेंड नहीं करूंगा। मैं यही कहूंगा कि शॉर्ट टर्म का ये खिलाड़ी है। अगर पर शेयर आपको सात या आठ रुपये का भी फायदा होता है तो एक बार के लिए वो प्रॉफिट ले लेना चाहिए। और अभी मेरे हिसाब से बेचने का वक्त नहीं आया है, मेरे हिसाब से खरीदारी करी है तो बने रहिए यहाँ पर। और जहाँ तक फ्रेश बाइंग की बात है, डेफिनेटली Vakrangee में हर यहाँ से हर गिरावट में खरीदारी के मौके बनेंगे। बॉटम कहाँ है ये कहना मुश्किल है, क्योंकि अगर आप देखो तो 2021 जनवरी से ये लगातार टूट रहा है, ठीक है, 2021 जनवरी से, और पिछले डेढ़ साल से ये गिरावट है, डेढ़ साल से लगातार गिरावट है, ठीक है। बीच बीच में थोड़े से ही रफ्तार पकड़ी थी, उसके बाद लगातार ये टूट ही रहा है। डेढ़ साल से लगातार ये गिरावट में देखने को मिल रहा है ये शेयर। यहाँ पर जब इसने आप देख सकते हैं कि दो हज़ार, यहाँ पर 2021 से जब ये सिक्सटी सिक्स रुपीज़ के आसपास ट्रेड कर रहा था, वहाँ से लगातार टूट रहा है ये शेयर। कहीं पर भी ऐसा संकेत नहीं लगा कि अच्छा अब, अब ये बाउंस बैक दिखाएगा। बीच बीच में अगर तेज़ी भी आई तो वापस ये टूट गया है और पिछले डेढ़ साल में पहली बार ये इस लेवल पर ट्रेड कर रहा है। इससे पहले ये इस लेवल पर तब गया था जब कोविड वाला माहौल था और कोविड के दौरान हमें इतनी गिरावट देखने को मिली थी। ओवरऑल मैं इतना ही कहूँगा Vakrangee को लेकर कि हाँ, यहाँ से हर नीचे के लेवल पर खरीदारी के मौके हैं, लेकिन अगेन कह दूँ फंडामेंटली उतना भी बेहतरीन खिलाड़ी नहीं है कि आप एक बहुत बड़ा निवेश करके बैठ जाए। छोटा मोटा निवेश करना चाहो तो कर सकते हो और टुकड़ों में खरीदारी करना ताकि हर नीचे के लेवल पर आप एवरेज कर पाओ। और अगेन प्रॉफिट हो तो बुक करने में हर्ज नहीं होना चाहिए और हर ऊपर के लेवल पर आपको गिरावट ज़रूर देखने को मिलेगी यहाँ पर, और नीचे के लेवल से बाउंस बैक भी देखने को मिलेगा। लेकिन अभी तो फ्री फॉल वाला माहौल है तो कहाँ पे अटकेगा ये कहना मुश्किल है, लेकिन एक लेवल आएगा जहाँ पर ये सपोर्ट बनाएगा, कुछ दिन वहाँ पे वक्त बिताएगा, फिर भागने की कोशिश करेगा। तो जैसे ही वो इंडिकेटर देखना शुरू हो, आप खरीदारी करने के मौके आपको मिल सकते हैं। मेरे हिसाब से पच्चीस रुपये के आस, बीस से पच्चीस का जो रेंज होगा Vakrangee में, वो बाइंग का रेंज होगा। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक कर, शेयर कर, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Vakrangee के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.